पूरिया जंद लूज प्रेंड्स वेलकम पिनी सांट्स मैथमाटिक्स और आज हम जानने वाले हैं कि इंडिकेड बैंक पी ओ जो 2019 का नोटिफिकेशन है वो आएगा या नहीं या फिर आएगा तो हो आएगा क्योंकि पिछले साल 2018 में यह जनवाड़ी में आ चुका था लेकिन इस वारफ्रवड़ी भी पार होने वाला है तो काफी स्टुदेंट्स डाउट्स में हैं और वीडियो सर्च कर रहे हैं यूट्यूब के कि अब सिंडिकेड बैंक योगा वेकेंश आएगा या नहीं तो चले इसी बात पर इस वीडियो में चरचा करते हैं इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि इसकी इस वीडियो के साथ में जानते चलेंगे इस लेवर्स क्या अगरें प्रिवियस यर कर दो कितना था और प्रिवियस यर कवा आय था और इस यह कब तक आने के चांसे जाए तो आइए बढ़ते आज के पहले स्लाइट पर और सुभू करते हैं आज का सेस्टन सबसे पहले हम लोग इलिजीबिटी के बारे हम बात करेंगे तो इसमें 60% होना चाहिए और यहां पर इमेज आ चुका है मैं पर इसके यहां सटा दूँ और यह 55% चाहिए तो जेनरल और ओविसी के लिए इसमें जेनरल पल्स ओविसी के लिए 60% और बाकि जितने भी क्रेटेगोरिज हैं इसके लिए 55% चाहिए ग्रेजुएशन में और ग्रेजुएशन में कैसे 50-60% और 55% कैसे कल्कुलिट कियाते हैं जब यहीं मैं बता दूँ अगर मान लीजे आपके कॉलेज में जैसे मैं तो विहार से हूँ और विहार में जीतने भी कॉलेज है उसने सब्सिडियर कोले के 1500 और केबल ग्रेजुएशन के 800 होते हैं और यहाँ पे 1500 को एग्रिगेट बोलते हैं और 800 को बोलते हैं केबल ग्रेजुएशन अगर आपके उनिवर्सिटी इज अगर आपको 800 का 60 बटा हन्डेट कर दीजे अगर 480 पर आपको अगर फस्ट डिविजन लिख देती है तो आप 800 में काउंट करेंगे लेकिन अगर आपका उनिवर्सिटी आपका कॉलेज पंदरह 100 का जब आप 60% मिकालते हैं तो यह होगा 900 अगर 900 को अगर फस्ट डिविजन मानती है तो आपको पंदरह 100 में काउंट करने होंगे यही यहाँ पे कहा गया हुआ है इस कल्कुलेटर्ट कल्कुलेशन परसिंटेज का मतलब यहाँ पे यही कहा गया हुआ कहा हुआ है डिविजन परसिंटेज और ग्लास बिविजन परसिंटेज अगर ग्लास रिजल्ट आपको अगर 60% अगर 800 में लेती है तो यह 800 पर आपका 60% मना जाएगा अगर आपका उलेशन परसिंटेज का मतलब आपका आपका आपको अपरसिंटेज कल्स बिविजबिलिती ats अगर आपका अपका अप्यरिटेज है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं syndicate bank pure का form या फिर उसके exams के लिए अप्लाई कर सकते हैं In the case of graduation percentage class is not clearly mentioned in the massive certificate The candidate has to produce a certificate issued by the appropriate authority of university institutes indicating graduation percentage class as per the university norms for awarding review जो बात में पहले कह चुका होगी आप भी कही गई हुई है कि अगर आपकी university पंद्रा सो पर अगर 60% को अगर फज़ भी नहीं बोलती है तो आपको पंद्रा सो में 60% लानी है या फिर जो भी को 55% लानी है अगर आपको इंग्वस्टी आठ सो पर ही 60% को अगर फज़ देती है तो आपको 800 में 60% अगर है तो आप यह फॉंट प्लाइब कर सकते हैं यहां पर यह भी बात कहीं गई हुए है कि अगर 60% जेनल OBC के लिए है अगर उनका नंबर 59.99 भी है तो यह मार्क्स नहीं काउंट किया जागा और यह इजिवल नहीं है यह भी इसमें कहीं गई हुए है आगे आप देख सकते हैं 55, 59.99 और यह 54.99 यह 55% के लिए है और यह 60% के लिए है यह जेनल OBC और यह STAC के लिए है यहां पर देख लेते हैं इसके एज लेक्सेशन के बाड़े में तो ST और और SC के लिए आप इसमें 5 years के एज लेक्सेशन है और अधर बैकपाट क्लास के लिए इसमें 3 years है और यह इक सर्विसमें बागी यह इतने भी है उसके लिए 5 years और PWD के लिए STOC के लिए 15 years और PWD और PWD के लिए 10 years और PWD के लिए 10 years और यहां पर आप यह बताएंगे कि जेनरल के लिए कि इतना है तो जेनरल के लिए 20 से 28 वर्स है और जेनरल सिंडिकेट में के लिए जेनरल के लिए 20 से 28 वर्स हो गया और वो भी सी के लिए कितना हो गया 20 से लेकिए 31 इसी बाद आप लोगी काउंट कर सकते हैं आपका जो भी कैट्वर्ड यह है उतना यह इसमें आप 28 में अट कर देंगे तो आपको पता चल जाया कि 20 साल से कितने साल देका आप अप्लाइ कर सकते हैं अब जानेंगे एक्जाम के स्लेवर्स के बारे में पैटर्न के बारे में इसमें रिजिनिंग होता है 50 नमर का और यह कुष्चन नमर और पुष्चन भी इसमें 50 होते हैं सेम है सभी के लिए जेनर अवेर्णेस चाफिर हाइनान सिल आवेर्णेस में भी आते हैं सिंडिकेट बाएंक के एक्जाम में इंग्लिस नौउच है डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में जो की 30 मिट दिये जाएंगे आपको दो questions होंगे इसमें एक होगा later से और एक होगा essay से हैं एक later से होता है एक essay से होता है और आपको हर एक question के लिए लगवा तीन option दिये जाएंगे तीन या दो option तो हर एक question के लिए दिये जाते हैं और इसे full marks 50 है हम बात करते हैं previous year cutoff के बारे में जो 2018 का ये cutoff है तो हम लोग individual ही बात नहीं करेंगे फ़रे total में बात करेंगे total में AC के लिए 30 में था सारे 30 में फ़रे general और OBC में चलेंगे general का 119 अदर सलना 5 था और OBC का 116 था और इसी परकार आप देख सकते हैं पचीस है अंडरी जारूट के लिए और OBC के लिए 22 था ये अब यहां पर हम लोग बात करेंगे क्या काफी important बात करेंगे पिछले साल दो जनवड़ी को यहाद है और इसका एक जाम अठाड़ फड़वड़ी को खोज़ जुका था और इस बार अभी तक यह नहीं आया है तो खाफी कि students इस डाउट में होंगे कि क्या ये फॉर्म अभी आएगा या नहीं आएगा या फिर syndicate bank की होगा examination 2019 में होगा या नहीं होगा क्योंकि अभी vacancy बहुत कम आ रहा है due to PCA के कारण bank loss में जा रही है बैंकों पर PCA है और अभी हाली में 4 बैंकों से PCA हटने वाले हैं और ये निशीत है कि हट जाएंगे लेकिन अभी हटे नहीं है एगारा बैंक पर PCA है जिसमें syndicate bank पर PCA नहीं है तो हम इसमें ये बात करेंगे कि इस साल syndicate bank की vacancy क्यों आएगी और syndicate bank की vacancy जो आती है उसका जो सिर्सक होता है वो post graduate diploma in banking and finance होता है ये मानिपाल के त्रू करवाती है जिसको हम लोग बोलते हैं MA माहे बोलते हैं ये मनिपाल के त्रू करवाती है और NITTE के त्रू भी करवाती है ये दो universities है जिसके त्रू ये PGDBF का course करवाती है और इसी के लिए ये vacancy निकालती है और exam contact करती है ये एपर का कोलेज में admission test होता है तो यहाँ पे हमारा मुद्दा ये है तो मेरा कहना है कि ये लगभग 100% आएगा क्यों आएगा इसी के बारे में हम यहाँ logically और अर्थ कुन तरीके से बाद करेंगे ये देखिए ये है IBPS 2020 का calendar जिसमें सभी बैंक के vacancies के बारे में जानकारे दीगी है इस बार टोटल 252 vacancy थी और फिर बाद में 150 साथ बढ़ी थी या फिर 250 जो भी हो कुछ बढ़ी थी तो टोटल 4500 से कम ही vacancy थी दख लोगा जिसमें syndicate bank एक भी vacancy नहीं लिया इस बार 2018 के फ्रवरी में 500 vacancy के लिए एक्जाम पंड़क्ट की थी उसके बाद से इन्होंने IBPS के थूर एक भी vacancy नहीं लिया और ये syndicate bank मेरे हिसाब से 2013-14 से हर एक साल P, G, D, BF के खोर्स के लिए vacancy निकालती है हर एक साल और ये IBPS के थूर लगवग नहीं vacancy लेती है तो इसके vacancy लेने का नहीं कारण एक तो ये हो सकता है कि हो सकते है कि हो सकते है इसके PCA नॉर्म सो तो भाई इसके PCA नहीं लगए है जिस 11 बैंक पे PCA लगए हुए है इसको मैं यहां में इसन कर दिया हूँ लाहबाद बैंक, United Bank of India, Corporation Bank, IDBI Bank, UCO Bank, Bank of India, Central Bank of India, Indian Overseas Bank, Oriental Bank of Commerce, Dena Bank and Bank of Maharashtra हम किन लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नौ, दस और 11 हो गया आपके प्रोटल एगारा जिसमें सिंदिकेट बैंक का कही नाम हो नहीं जान की नहीं है तो, सिंदिकेट बैंक पे नहीं PCA norms लगे गई है, और नहीं इन्होंने IOPS के थूरू बैकेंसे लिया है मत्तब इनको अपना वेकेंसी लेने का एक ही जड़िया है, ति इन्डिविजूली अपना ये बैकेंसी रिलीज करें और इस सालिये बैकेंसी इनको और क्यों रिलीज करना पड़ेगा ये भी मैं बता देता हूँ कीमर बढ़ रहे है अगर ये वैकेंसी नहीं लेगी तो अपना काम कैसे करेंगी जार इस बात हैं तो इनको रेकेंसी लेनी है और जो भी ए स्टुडेंट किसे डाउट में है कि इस साल सिंडिकेट बैंक्यों का रेकेंसी नहीं आएगी वो ये खयाल अपने दिमाग से अठा दे और चुप-चाप एक्जाम के प्रिपरेशन में लग जाए और नोटिफिकेशन का इंतियार नहीं करें नोटिफिकेशन लेना बैंक्स का काम है रिक्टिमेंट करना बैंक का काम है अपना काम है तियारी करना निर्वाथ तरीके से इसलिए आप अपना तियारी करते रहें और त्यारी इस पर कार करें कि आप राइक्जाम करी है तो त्यारी कैसे करना है यह कि मैं बता देता हूँ और यह 100% सिंटिकेट में क्यों गारेकें से स्वाब आना है इस बात को मैं इसा ध्यान रखें Quantitative Aptitude Originally इसकी त्यारी करने के लिए आपको daily एक मूर्टेस्ट लगाना है daily कम से कम एर्टेस्ट वन तो एर्टेस्ट आप अपने efficiency के अनुसार कि इस याथिक भी कर सकते हैं English के लिए निउजपेपर पढ़ें और एक दिन में कम से कम 10 वर्ड कंठेस्ट करें इसके बाद अगर टाइम बचती है तो ही गरामर देखें इसके बाद General Awareness और Financial Awareness और बात करें तो आप इसे मैं तो बिखली अफ्रोट करता हूँ बिखली 40 GAMC की एक सब्ता की जितने भी 40 General Awareness बनते हैं इसे मैं अफ्रोट कर देता हूँ पर देख सब्ता में और आपको General Awareness Financial Awareness का त्यारी इस परकार से करना है कि आपका एक्जाम कर लिए हैं अगर आप यह सुचिंगे कि एक्जाम का नोटिफिकेशन आएगा फिर मैं General Awareness पर हूँगा तब काफी देर हो चुपा होता है क्यंकि जब मुख टेस्ट मारने होते हैं मुख टेस्ट में नंबर लाने होते हैं ताकि हम एक्जाम में अथिक सथी के स्कोड कर सकें इसलिए इसे परकार्ट से त्यारी करने ने आप कुछ करता हैं और मुझे भी बिहार एस्टेट के बेटीर बैंक मेंस का एक्जाम देना है और मेरा आपनाम वाभ है कि आपको इसे परकार्ट से त्यारी करना चाहिए General Awareness का तो इसी मैसेज के साथ इसी विडियोग आस पसमात करते ह और अगर ये वीडियोज आपको लिए आप लोगों के लिए इंपोर्टेंट रही है आपके लिए कुछ इंफोर्मेशन दी है तो पिलिए चानल को सब्सक्राइब भी करें और विडियोज को लाइक कर दें और डाउट्स को कमेंट बॉक्स में जरूर बता अब कुछे भी औ और इसे अपने मित्रों के साथ में शेयर करतें तो वाज के लिए इतना ही टेक केर है वे नाश्टे